और इसको हम पहले सीरीज में कनेक्ट करेंगे उसके बाद इसको परलेली कनेक्ट करेंगे तो पहले सीरीज में कनेक्ट करेंगे तो पहले सीरीज में कनेक्ट कर लेते हैं इंडिवेजियली वोल्टेज चेक कर लेते हैं पहले कि इन दोनों का कितना वोल्टेज आ रहा है तो को सेट करते हैं DC voltage में तो पहले का जो बैटरीज है अब देख सकते हैं इसका वोल्टेज आ रहा है 7.77 और दूसरा जो बैटरीज है उस नाइन फोर तो अभी हम इसको पैरलली कनेक्ट कर दिया है अब देख सकते एक बैटरी का पॉजिटिव टर्मिनल दूसरे बैटरी का ने वोल्टेज जदा आ गया अब यह 15.83 वोल्ट आ गया है देखिए तो यानी पैरलल के सुरी यानी सीरीस कनेक्शन से वोल्टेज डबल हो जाता है करेंट सेम रहता है